तुझे संग बैर लगाया ऐसा। रहा ना मैं फिर अपने जैसा। तुझे संग बैर लगाया ऐसा। तुझे संग बैर लगाया ऐसा। रहा ना मैं फिर अपने जैसा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं फायर मीडिया अंकुश भंडारी के साथ। हमने अक्सर देखा है डॉक्टर्स को हॉस्पिटल्स में या प्राइवेट मेडिकल सेंटर्स में, जहाँ पे डॉक्टर्स जो हैं अपना योगदान पेशेंट्स को ठीक करने में देते हैं।
तो कोई नहीं अपना फ़ोन रोक के कर लेना।
अक्सर आपने तस्वीरें ऐसी देखेंगे, लेकिन आज हमारे साथ एक ऐसे ही डॉक्टर मौजूद हैं जिन्होंने eternal voice of doctors competition में जो जयपुर में होता है और उसमें सात हज़ार से प्लस डॉक्टर्स भाग लेते हैं, उनमें इनका फर्स्ट रैंक आता है। आइए इन्हीं से बातचीत करते हैं, आखिरकार कंपटीशन कैसा था, क्या लेवल था और किस तरह का कंपटीशन था और क्या किस लेवल का हार्डवर्क ही करके गए थे और जिससे इन्हें फर्स्ट मुकाम जो है उस कंपटीशन में हासिल हुआ। डॉक्टर साहब, सबसे पहले नमस्कार।
नमस्कार अ, मैं आपका धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपने मुझे इनवाइट किया और बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
डॉक्टर साहब, पहले कुछ लाइनें सुनना चाहेंगे जो जम्मू कश्मीर की जनता इस वक्त आपको देख रही है, कुछ अपने गाने की वो लाइनें सुना दें जो आपने जो है उस कंपटीशन में गाई थी।
अ, मैंने अ, लाल इश्क गाना गाया था ग्रैंड फिनाले में जो कि जजेस को काफ़ी पसंद आया था। <clears throat> वो कुछ इस तरह है। तुझे संग बैर लगाया ऐसा, तुझे संग बैर लगाया ऐसा, रहा ना मैं फिर अपने जैसा। हो रहा ना मैं फिर अपने जैसा। मेरा नाम इश्क, तेरा नाम इश्क, मेरा नाम इश्क, तेरा नाम इश्क, मेरा नाम इश्क, तेरा नाम इश्क, मेरा नाम तेरा नाम, मेरा नाम इश्क, ये लाल इश्क, ये मलाल इश्क, ये ऐब इश्क, ये बैर इश्क। Thank you.
डॉक्टर साहब, सबसे पहले पूछना चाहेंगे कि ये कंपटीशन जो है जयपुर में हुआ और आखिरकार इसमें जजेस कौन-कौन थे और इस कंपटीशन की शुरुआत कहाँ से हुई थी?
देखिए, ये जो कंपटीशन था, इनके जो मेन जो इवेंट ऑर्गेनाइजर्स हैं, जिनका ये आइडिया था, वो डॉक्टर सौरभ जैन सर और doctor Jitendra S Makkar sir, इन्होंने किया था। ये जयपुर के ही डॉक्टर्स हैं और ये इन्होंने आइडिया एक नेशनल लेवल नहीं बट बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे इन्होंने करने का सोचा, जिसमें इन्होंने अराउंड सेवन थाउजेंड डॉक्टर्स जो थे वो वर्ल्ड वाइड इन्होंने ऑडिशंस लिए ऑडिशंस लिए और उसके फिर बाद में स्टेट राउंड्स हुए, फिर इनके नेशनल राउंड्स में इन्होंने अराउंड 125 सेलेक्ट किए हर कैटेगरी में। बेसिकली इनकी तीन कैटेगरीज थी, less than 40, 40 to 55 years और 55 प्लस कैटेगरी। तो 125 जो नेशनल्स में सेलेक्ट हुए थे उनका जो कंपटीशन हुआ उसमें टॉप 10 इन्होंने finally pre final pre finale के लिए यूज़ मतलब सेलेक्ट किया, जो जयपुर में हुआ। तो जयपुर में प्री फिनाले में जो हमारे जजेस थे वो मिस्टर पुनीत दीक्षित हैं, जो कि एक बहुत रिनाउंड सिंगर भी हैं और म्यूज़िक प्रोड्यूसर भी हैं। उनकी मूवी 1920 जो अभी आने वाली है उनका उन्होंने म्यूज़िक दिया हुआ है। और राजेंद्र सॉरी रविंद्र उपाध्याय, मिस्टर रविंद्र उपाध्याय ये भी एक प्लेबैक सिंगर हैं और इन्होंने बहुत से bollywood में गाने गाए हैं, जैसे <clears throat> जिया ला जिया लागे ना जो कि तलाश मूवी का है, वो गाया है। और इन दोनों जजेस ने प्री फिनाले को जज किया और टॉप फाइव चुने गए अल्टीमेटली, दस में से टॉप फाइव चुने गए, जो कि फिर आगे जाके ग्रैंड फिनाले में।
सर, वही पूछना चाहेंगे जिस तरह से डॉक्टर्स के पास काफ़ी ज़्यादा कम टाइम होता है, चाहे वो फैमिली के लिए हो, चाहे वो कई और कार्यों के लिए, क्योंकि डॉक्टर्स जो है अक्सर जो है मेडिकल फील्ड में ही पाए जाते हैं, या तो हॉस्पिटल्स में ड्यूटी होती है या प्राइवेट क्लिनिक्स में। आपने इस करियर की शुरुआत कहाँ से की आखिरकार?
सिंगिंग uh, बचपन से ही शौक था। It was kind of natural only कि बचपन में जो स्कूल वगैरह में हम लोग प्रेयर्स वगैरह करते थे, जो भी असेंबली में हम लोग आते थे, तो म्यूज़िक टीचर जो हमारे थे तो उन्होंने नोटिस किया कि मैं अच्छा गा रहा हूँ, तो वो थोड़ा सा मुझे बूस्ट करते थे। और धीरे धीरे bollywood के गाने में थोड़ा प्रैक्टिस करने लगा। फिर जैसे ही एम बी बी एस में आया तो मैंने देखा कि क्यों ना रिकॉर्ड किया जाए, तो मैंने माइक लाया अपने लिए और ऑडियो इंटरफेस और जो ये सॉफ्टवेयर्स होते हैं इसको सीखना सीखने लगा मैं यूट्यूब पे खुद से। तो धीरे धीरे करके मैं अपने छोटे छोटे कवर्स बनाने लगता हूँ। मतलब यूजुअली मैं यही करता हूँ as a hobby, you know, whenever I am stressed of work, तो शाम को जब भी टाइम मिलता है तो I make covers. मेरा इंस्टाग्राम पे हैंडल है डॉक ऋषि वोकल्स, उसमें मैं यूजुअली पोस्ट करता रहता हूँ। और ऐसे ही धीरे धीरे मैं सीखता हूँ और मतलब म्यूज़िक में रुचि मेरे को काफ़ी मतलब it's kind of natural natural to me मतलब मुझे एक अंदर से म्यूज़िक हिट करता है मतलब फील होता है अंदर से। बिल्कुल that's it
sir life का कोई ऐसा पॉइंट जब आपने पहला गाना जब गाया हो और सभी ने उसके लिए प्रेज़ आपको किया हो कि ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा गाया और उसी से प्रेरित होकर आपने आगे जो है इस करियर की ओर शुरुआत की?
नहीं, ऐसा कोई पर्टिकुलर सॉन्ग तो नहीं है बट हाँ ऐसे कई सॉन्ग्स हैं जिससे मेरे को और बूस्ट मिलता है बूस्ट मिला और आ, मतलब और मोटिवेशन मिली और अच्छा करने के लिए। जैसे मैं बेसिकली जम्मू से बिलोंग करता हूँ और मैं कश्मीरी पंडित हूँ और इक्वट करके एक ऐप है, उन्होंने इक्वट ऐप ने एक हमें एक मंच दिया था रिकॉर्ड करने का गाना। तो आलव मेरा एक सॉन्ग है जो कि आप यूट्यूब पे देख सकते हैं। तो <clears throat> उस गाने के बाद मेरे को काफ़ी ज़्यादा प्रेजेस मिली, स्पेशली मेरी अपनी कम्युनिटी में। तो उससे थोड़ा सा मुझे और बूस्ट मिला और मोटिवेशन मिली कि और ज़्यादा अच्छा करने को। तो साथ ही साथ मेरी एमडी अभी दो साल पहले ही ख़त्म हुई है और मैं अभी सीनियर रेजिडेंसी कर रहा हूँ दिल्ली में। तो वहाँ पर मुझे ये आ, किसी ने शेयर किया था कि वॉइस ऑफ डॉक्टर्स वगैरह हो रहा है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना अप्लाई करें क्योंकि उसके ऑडिशंस ऑनलाइन थे। तो इसी इसीलिए इसी इसी तरह मैंने आगे जाके इसमें भाग लिया और अल्टीमेटली now I
sir इसी तरह के कंपटीशन और देखने को मिल सकते हैं आने वाले दिनों में?
बिल्कुल अभी तो फ़िलहाल ये सीज़न वन था वॉइस ऑफ डॉक्टर्स का और आगे बिल्कुल ये लोग प्लान कर रहे हैं वॉइस ऑफ डॉक्टर्स को काफ़ी ऊंचा लेने के लिए, मतलब इंडियन आइडल के लेवल तक ले जाने के लिए। अभी रिसेंटली इन्होंने इन्होंने इनाग्रेट किया है वॉइस ऑफ मेडिकोज, तो जो भी मेडिकल स्टूडेंट्स और डेंटल स्टूडेंट्स हैं they can you know participate it जब भी उनके फॉर्म्स वगैरह निकलेंगे। तो फ़िलहाल तो अभी वॉइस ऑफ मेडिकोज ही है। वॉइस ऑफ डॉक्टर्स का सेकंड सीज़न जो होगा वो uh, जल्द ही पता चल जाएगा।
डॉक्टर साहब और यही पूछना चाहेंगे कि जब आप जजेस के सामने थे और आपने अपना सॉन्ग गाया तो किस तरह की फील उस किस तरह का फील उस समय आपको लगा?
मैं तो काफ़ी नर्वस था because जो बाकी सिंगर्स थे वो भी बहुत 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 बढ़िया गा रहे थे और कुछ तो जयपुर में ही काफ़ी फेमस थे और कुछ नागपुर से फेमस थे, कोई बाकी जगहों से फेमस थे गायकी में। तो मैं मेरा तो ये काइंड ऑफ पहला शो था, it was my first stage show इतने बड़े uh, मंच पे गाना गाना। तो मैं तो काफ़ी डरा हुआ था और काफ़ी नर्वस था। तो लेकिन फिर भी हिम्मत करके I just Went over the stage went over the stage and I just sang जितना भी मेरे को मतलब आँखें बंद किया और मैंने गा लिया। और जजेस का रिएक्शन जो था वो that was really memorable जो sajid खान साहब हैं, sajid वाजिद, वो स्टेज पर स्पेशली मेरे लिए आए और मुझे गले लगाया और मैं उनके साथ गाया। उन्होंने वंस मोर कहा that was really kind of
नहीं, वहीं सुनने में ये भी आया कि जजेस जो है खड़े हो गए थे और आपके लिए जो है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। kumarsanu साहब, they he was standing during the whole show, sorry during the whole performance and Alka Yagnik ji ने मेरे लिए गाना गाया। मतलब जब उनका कमेंट करने की बारी आई तो अलका जी ने मेरे लिए गाना गाया। और बाकी जो जजेस थे वो पद्मश्री उस्ताद अहमद हुसैन साहब और मोहम्मद हुसैन साहब, जो कि हुसैन ब्रदर्स के नाम से जाना जाते हैं, वो भी वहाँ पर थे और उन्होंने भी मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रेज़ किया। तो that was not expected at all. मेरे को मतलब इतना नहीं सोचा था मैंने कि this would be the reaction of the जजेस।
वहीं आप स्किन स्पेशलिस्ट के साथ साथ गानों के स्पेशलिस्ट भी इस वक्त बन चुके हैं, तो वहीं पूछना चाहेंगे आपसे कि जब रिज़- रिज़ल्ट के समय किस तरह का माहौल वहाँ पे था?
रिज़ल्ट का मतलब काफ़ी ज़्यादा हूटिंग हुई जब मेरा नाम लिया गया और मैंने जजेस से ट्रॉफ़ी लिया और kumarsanu साहब और Alka Yagnik ma'am they were there, तो उन्होंने मुझे ट्रॉफीज़ दी और मोमेंटो दिए और साथ ही साथ दो लाख का चेक एज अ गिफ्ट दिया गया या दिया। तो
सर वहीं पूछना चाहेंगे, मेडिकल फील्ड में जिस तरह से आप स्किन स्पेशलिस्ट हैं, तो फील्ड में आप कितनी देर रहते हैं, कितनी देर जो है फील्ड में काम करते हैं और अपने जो सिंगिंग के करियर को है उसको कितना टाइम दे पाते हैं?
मैं करंटली सीनियर रेजिडेंट हूँ डर्मेटोलॉजी ग्रेटर नोएडा में, Noida international institute of medical sciences है, वहाँ पर एक मेडिकल कॉलेज है जो कि नोएडा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में आता है। तो वहाँ पर मैं एक सीनियर रेजिडेंट हूँ। सुबह नौ बजे से चार बजे तक हमारी ओपीडी होती है और चार बजे के बाद इट्स काइंड ऑफ फ्री। तो चार बजे के बाद जब भी आफ्टर रेस्ट रेस्ट करने के बाद तो मैं अपना थोड़ा बहुत जो भी मेरे को अगर कोई गाना पसंद आता है, मैं यूजुअली अरिजीत सिंह के ज़्यादा सुनता हूँ, तो उनका गाना अगर मुझे पसंद आता है तो मैं रिकॉर्ड कर लेता हूँ अपने ही रूम में। मतलब ऐसा कोई स्टूडियो वगैरह नहीं है, मैं अपने ही रूम में माइक लेता हूँ और हेडफोन्स लेता हूँ और मैं रिकॉर्ड कर लेता हूँ।
कि जिस तरह से जजेस का रिएक्शन शो पे रहा, क्या उसको देखते हुए लगता है कि आगे जो है आपको मूवीज़ में गाने गाने का मौका दिया जा सकता है?
uh, कुछ भी हो सकता है। I am hopeful कि uh, कुछ ऐसा हो, क्योंकि हमें जो भी uh, जब ग्रैंड फिनाले था उससे पहले हमें बताया गया था कि जो जजेस हैं अगर उनको कोई सिंगर पसंद आता है तो डेफिनेटली उनको मूवीज़ में गाने का अपॉर्चुनिटी मिलेगा डेफिनेटली मिलेगा। तो I am still looking forward fingers crossed देखते हैं। होप आपकी ब्लेसिंग्स अगर रहे, आप सबकी ब्लेसिंग्स रहे, jammu के आवाम की ब्लेसिंग्स रहे तो डेफिनेटली कुछ अच्छा सुनने को ज़रूर मिलेगा। अगर किसी को मेरे साथ कनेक्ट होना है, मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं और मेरी परफॉर्मेंसेस अगर आप देखना चाहते हैं कि मैंने क्या गाया था इस पूरे शो में तो आप सब मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है doc Rishi vocals D O C R I S H I V O C A L S doc Rishi vocals. तो
चलिए जाते जाते जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए एक गाना सुनाते जाइए, एक लास्ट गाना, क्योंकि आप जम्मू कश्मीर से हैं और जम्मू कश्मीर की आवाज़ जो है काफ़ी बखूबी आपकी आवाज़ प्यारी भी है, वो सुनी भी है। जाते जाते एक लास्ट गाना सुनाते जाइए।
ज़रूर ज़रूर ज़रूर। मिला हूँ अब जो तुमसे, है दिल को मेरे कसम से सुकून मिला सुकून मिला। तुझे है पाया रब से, है दिल को मेरे कसम से सुकून मिला सुकून मिला। हर पल हसी सा हुआ है, सांसों को तूने छुआ है, बढ़ी तुझसे नजदीकियाँ, सुकून मिला सुकून मिला। ओ, thank you.
चलिए, ये थे हमारे साथ डॉक्टर जी जिन्होंने सिंगिंग कंपटीशन तो किया और सिंगिंग कंपटीशन में फर्स्ट प्राइज़ भी बखूबी लाया और जम्मू कश्मीर की आवाज़ हैं। और इस पोस्ट को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और फॉलो पेज को करना ना भूलें और फर्दर अपडेट के साथ जुड़े रहे FIREMEDIA के साथ।